Hello everyone, once again welcome all of you to a new video on Education Rise channel. और इस वीडियो में हम करेंगे हाफ ईयरली एग्ज़ाम 2022 के लिए क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश का चैप्टर हम करेंगे। आ, ये पेपर है और इस पेपर में हम कुछ इम्पोर्टेंट जो आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं एग्ज़ाम में उसको हल करेंगे। यहाँ पे उसका सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ठीक है, इंग्लिश कंपलसरी का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं class twelfth half yearly exams का हमने अलग-अलग topic कवर कर दिए हैं। और इस वीडियो में हम करेंगे एक आपको जो वो नोटिस कैसे फ्रेम करना है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देख सकते हैं आप, लिखा हुआ है क्वेश्चन कि as the principal of the school write a notice informing the students about the Republic Day parade. For example आपको रिपब्लिक डे की जो परेड होने वा-, होने वाली है उस परेड के बारे में स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करने के लिए आपको एक नोटिस जो है वो फ्रेम करना पड़े, एक नोटिस लिखना पड़े। तो आप कैसे लिखेंगे, और आप एक प्रिंसिपल हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को, क्योंकि क्वेश्चन में जैसा पूछा गया है उस चीज़ को ध्यान में रख करके आपको नोटिस लिखना होता है। दोस्तों नोटिस जो लिखा जाता है ना, तो पहले तो आपको लिखना होता है, लिखने के बाद उसके ऊपर चारों तरफ बॉक्स बनाया जाता है। बॉक्स बनाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और कैसे लिखना है आइए देखते हैं, इसका कंप्लीट जो है एक फॉर्मेट देखते हैं। और इसकी PDF आपको हमारे WhatsApp Group में मिलेगी, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि ये हमने एक नोटिस लिखना है। तो नोटिस लिखने के लिए आपको क्या करना है, आप यहाँ पे लिखेंगे आंसर। आंसर लिखने के बाद में आप अपनी कॉपी के फ्रेश पेज से लिखना शुरू करें। ऊपर टॉप सेंटर में आप लिखेंगे स्कूल का नाम, जैसा कि यहाँ पे स्कूल का नाम दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रिंसिपल, आप एक स्कूल के प्रिंसिपल हैं, तो आपको अब यहाँ पे स्कूल का नाम लिख दीजिए। फॉर एग्जांपल आप लिखेंगे government senior secondary school Jaipur. आप कुछ भी लिख सकते हैं अगर वहाँ पे दिया हुआ नहीं है तो, बट इतना दिया हुआ है कि आप एक प्रिंसिपल हैं, तो आपको प्रिंसिपल हैं और एक स्कूल के प्रिंसिपल हैं, तो आपको यहाँ पर स्कूल का ही लिखना पड़ेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो आप यहाँ लिखेंगे स्कूल का नाम। उसके बाद ये राइट हैंड साइड कॉर्नर में आप लिखेंगे डेट, तारीख आपको लिखनी है। और फॉर एग्जांपल जैसे तारीख मान लीजिए आपको अगर एग्जाम पेपर में नहीं दी हुई है, तो जिस तारीख को आपका एग्जाम है वो तारीख आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे कि 8 तारीख को आपका इंग्लिश का एग्जाम है, तो आप लिखेंगे 8 दिसंबर 2022, है ना, 8 दिसंबर 2022। नी-, उसके बाद नीचे सेंटर में एक बार फिर से आप लिखेंगे नोटिस और कैपिटल लेटर में आप लिखेंगे N O T I C E notice. इसके बाद यहाँ पर फिर आप लिखेंगे आपका जो topic है, है ना, रिपब्लिक डे परेड। तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिखेंगे रिपब्लिक डे परेड आपको लिखना है। और यहाँ पर आप लिखेंगे उसके बाद रिपब्लिक डे परेड लिखने के बाद में सिंपल सा आपको इन्फॉर्म करना है, जैसा कि जो नोटिस बोर्ड होता है स्कूल का वहाँ पे ये लिखा जाएगा। तो आप लिखेंगे कि our school is going to take part in the Republic Day parade on the twenty six January in S M S stadium. ठीक है, सीधा सा आपको लिखना है, कोई विशेष इसमें घुमा फिराने की बात नहीं होती है। आगे लिखेंगे कि it is compulsory for all the students to come in school uniform and join the parade at 8 A M.
तो सारे विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि इस परेड में आप शामिल होने के लिए अपनी यूनिफॉर्म पहन करके आएंगे और परेड 8 बजे सुबह की रहेगी, तो इसमें आपको पार्टिसिपेट करना है, भाग लेना है। और नीचे आप लेफ्ट साइड में लिखेंगे एक्स वाई जेड, यानी नाम लिखा जाएगा और प्रिंसिपल। तो ये जो स्कूल के प्रिंसिपल के द्वारा जारी किया गया है, तो यहाँ पर लिखेंगे प्रिंसिपल। उसके बाद दोस्तों ये लिखने के बाद विशेष चीज़ जो आपको याद रखनी वो ये है कि अब आप यहाँ पे बना दीजिए बॉक्स। आप देख रहे हैं जैसा कि चारों तरफ बॉक्स बना हुआ है और ध्यान रहे बॉक्स पहले नहीं बनाना है, क्योंकि अगर आपने पहले बॉक्स बना लिया तो या तो आपका बॉक्स बड़ा हो जाएगा या फिर छोटा हो जाएगा और फिर आपका जो है ना मिस्टेक हो जाएगी, तो ये सही नहीं माना जाएगा। इसलिए पहले लिख लीजिए और लिखने के बाद फिर आप बनाइए बॉक्स, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना। ये हमने एक नोटिस देखा, आइए एक और आगे हम नोटिस देख लेते हैं। और दोस्तों नोटिस देखें उससे पहले मैं बता दूं कि आप इस वीडियो की अगर PDF चाहते हैं और इसी तरीके से और अगर आप मॉडल पेपर्स चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करेंगे, Education Rise नाम से हमारा ऐप है, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसके बाद आप हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करने के लिए उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, हमारे Telegram Channel का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। और रोजाना शाम को 8:30 बजे होती है हमारी लाइव क्लास, जहां पर हम बोर्ड एग्जाम्स 2023 के लिए क्लास 12 के स्टूडेंट्स को अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। हम पढ़ते हैं political science, history, Hindi compulsory, English compulsory, Hindi साहित्य, ज्योग्राफी, ये सारे सब्जेक्ट के हम एमसीक्यूज़ भी करते हैं। आइए दोस्तों एक और एग्जाम्पल देखते हैं। लिखा हुआ है कि suppose you are the principal of government senior secondary school XYZ Jaipur, मतलब ये स्कूल का नाम है और आप यहाँ के प्रिंसिपल हैं। Write notice in making students aware of the COVID nineteen protections. अब कोविड नाइन्टीन से बचाव हेतु अपने स्टूडेंट्स को एक नोटिस फ्रेम करिए, एक नोटिस लिखिए उनसे उस कोविड नाइन्टीन से जागरूक बना, बनाने के लिए। दोस्तों यहाँ तो चूंकि क्या है कि कोविड नाइन्टीन जा चुका है, पर इसी प्रकार की जो सीजनल डिजीज़ होती हैं, जो बीमारियां होती हैं, उससे बचाव हेतु भी आपको लिखना पड़ सकता है, तो इसी तरीके से वो लिखा जाएगा। तो अब देखिए कैसे लिखना है, एक बार फिर से आप फ्रेश पेज से लिखना शुरू करेंगे। लेफ्ट साइड में लिखेंगे आंसर, और ध्यान रहे आंसर को आपको ये जो बॉक्स बनाया जा रहा है इस बॉक्स से बाहर रखना है, इस बॉक्स के भीतर शामिल नहीं करना है। आप यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले तो टॉप में आप स्कूल का नाम, जैसा कि हमने पिछले नोटिस में भी देखा था, लिखेंगे government senior secondary school X Y Z Jaipur. नीचे आप यहाँ पे राइट हैंड साइड में लिखेंगे डेट, और डेट वही लिखनी है जैस जिस दिन आपका एग्जाम है। आप वैसे कोई भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी आपका जो एग्जाम है उस दिन की आप डेट लिख दीजिए। सेंटर में आपको लिखना है नोटिस कैपिटल लेटर में, और नीचे आप लिखेंगे टॉपिक का नाम, जिस टॉपिक पर आप ये जो नोटिस लिखने जा रहे हैं, ताकि एक, एक सामान्य जानकारी बच्चों को मिल जाए। तो लिखेंगे प्रोटेक्शन अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन। इसी तरीके से अगर मान लीजिए आपका टॉपिक चेंज हो जाता है, किसी भी दूसरे टॉपिक पर है, तो आप यहाँ पर वो टॉपिक लिख दीजिएगा। फिर लिखेंगे कि all the students are advised to follow the following measures to protect themselves from COVID nineteen.
सभी स्टूडेंट्स को सलाह दी जाती है कि कोविड नाइन्टीन से बचाव हेतु आप निम्नलिखित चीज़ों का ध्यान रखें। पहला है keep physical distance of 2 metres. Option number 2 लिखेंगे वियर अ मास्क। नंबर 3 लिखेंगे सैनिटाइज योर हैंड्स रेगुलरली। और बस इस तरीके से और कुछ और चीज़ें अगर आप चाहो तो लिख सकते हैं। और इसके बाद जो है आप लिखेंगे ए बी सी ना मतलब नाम आएगा और उसके बाद आप लिखेंगे प्रिंसिपल। और ये लिखने के बाद फिर अब आप बना दीजिए चारों ओर एक बॉक्स और बिल्कुल नीट एंड क्लीन आप इस तरीके से लिखेंगे तो आपके पूरे में से पूरे नंबर आएंगे, एक भी नंबर आपका कटेगा नहीं। तो ये हमने दोस्तों दो नोटिस लिखे हैं और नेक्स्ट जो हमारा वीडियो रहेगा उसमें आप कौन सा टॉपिक चाहते हैं, किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। मैं उस टॉपिक पर आपके लिए अवेलेबल, अ, करवा दूंगा वो टॉपिक। और, अ, नए जो वीडियो रहेंगे हमारे उसमें हम, अ, ग्रामर का जो पोर्शन आपका बचा हुआ है उसको भी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और अनसीन पैसेज को भी हम करेंगे और इसके अलावा आपके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उसको भी हम करेंगे। ठीक है, इसके अलावा आपका जो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट होता है और एक, एक ट्रांसलेशन वाला जो होता है उसको भी हम करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, थैंक यू।